सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग प्राचीन पाश्चात्य दर्शन में प्लेटो का प्रत्ययवाद क्या है, इसको जानते हैं कि जो प्लेटो थे, प्रत्यय के लिए क्या बोले थे, उनका प्रत्ययवाद में जो विचार है क्या है, देखिए उसको समझते हैं। प्लेटो का विचार है कि इंद्रिय जगत की समस्त वस्तुएँ प्रत्ययों का केवल आभास मात्र हैं। ये प्रत्यय इंद्रिय जगत की वस्तुओं के विपरीत नित्य, शाश्वत, अपरिवर्तनशील, सामान्य, स्वतंत्र तथा निरपेक्ष सत्ताएँ हैं, जिनकी अतीन्द्रिय जगत में वस्तुनिष्ठ सत्ता है, जिनके बिना वास्तविक ज्ञान की प्राप्ति संभव नहीं है। यही प्लेटो का प्रत्ययवाद है। प्रत्ययवाद प्लेटो के दर्शन का केंद्रीय सिद्धांत है, जिसका संबंध तत्व मीमांसा एवं ज्ञान मीमांसा दोनों से है। किंतु ज्ञान मीमांसा की प्रधानता है। ज्ञान मीमांसा के अनुसार प्रत्यय ही ज्ञान के एकमात्र वास्तविक विषय है तथा तत्व मीमांसा के अनुसार ये प्रत्यय ही मूल तत्व हैं, जिनकी सहायता से ईश्वर ने प्रत्यय रूपी नित्य सांचों के माध्यम से प्रत्यय जगत की नकल के रूप में इस इंद्रिय जगत का निर्माण किया है। प्लेटो का विचार है कि प्रत्यय अनुभवजन्य नहीं है, क्योंकि इंद्रिय जगत में ऐसी कोई वस्तु नहीं है जिनकी प्रत्ययों के साथ पूर्ण संगति हो। प्लेटो ने प्रत्यक्ष अनुभव की वस्तुओं के सार तत्व के लिए प्रत्यय शब्द का प्रयोग किया तथा इसे उदाहरणों के द्वारा समझने का हम लोग प्रयास करते हैं। मान लीजिए, देखिए, सभी सुंदर वस्तुओं में सुंदरता अभिव्यक्त होती है, यही प्रत्यय है। अब जो प्लेटो हैं कहते हैं कि जितनी भी इस जगत में सुंदर वस्तुएँ हैं, आप देखेंगे, आप हर व्यक्ति का तो अपने अपने होता है कि जितनी भी सुंदर वस्तुएँ हैं आप कामन देखेंगे तो जो सुंदर है उसमें सुंदरता जो दिख रही है, वही जो सुंदरता अभिव्यक्त हो रही ना, वही प्रत्यय है। अब जैसे सभी लाल रंग के गुलाब हैं या लाल रंग की कोई वस्तु है, तो जो उसमें लालिमा अभिव्यक्त होती है ना, वही प्रत्यय है। जैसे वस्तु है और वो लाल है, तो जो लाल है वही प्रत्यय है। अब सुंदर है, कोई स्त्री सुंदर हो सकती है, कोई बच्चा सुंदर हो सकता है, कोई गुलाब का फूल, जो भी सुंदर लग रहा है, तो बच्चे को छोड़ दीजिए, स्त्री को छोड़ दीजिए, कोई वस्तु को छोड़ दीजिए, जो सुंदरता पना है वही प्रत्यय है। इनका कहना जो प्रत्ययवाद में यही चीज़ है।
आप ये भी समझ सकते हैं, कोई मीठी वस्तु है, ईख है, ऊख है, तो ईख को छोड़ दिए, उसमें मीठापना है, मीठापना वही प्रत्यय है। ठीक है, तो आप इस तरह से इसको समझ सकते हैं। यही इनका प्रत्ययवाद है। आगे देखते हैं, प्लेटो के अनुसार इंद्रिय जगत की प्रत्येक वस्तु में गुण पाए जाते हैं। भाई जो ये जगत है, इंद्रिय मतलब इंद्रियों से अनुभवजन्य वस्तुएं, सब में गुण पाया जाता है, कोई न कोई गुण सब में है। चूंकि ये गुण अन्य वस्तुओं में भी पाए जाते हैं, इसलिए प्रत्येक गुण सामान्य होते हैं। यह सामान्य ही प्रत्यय है। जैसा कि मान लीजिए आप ईख जितने भी ले लीजिए, हर खेत का ईख है, लेकिन सभी ऊख में एक कॉमन चीज, सामान्य चीज क्या होगा? मीठापना। वही मीठापना जो है वही प्रत्यय है, उसे ही मान लीजिए। अब मान लीजिए गुलाब अलग-अलग खेतों से उठा लीजिए, सभी गुलाबों का रंग लाल है, वही जो लालिमा है वही प्रत्यय है। दूसरी चीज, जितनी भी गुलाब हैं सब में क्या है? सुगंध है, खुशबू है। वो जो गंध है, सुगंध है, वही तो कॉमन चीज है कि सब में एक जैसा सुगंध है, वही क्या है? प्रत्यय है। यह प्लेटो का है, वही सामान्य जो चीज है वही प्रत्यय है। समझ में आया होगा आपको। कुछ और उदाहरण अगर देते हैं, मान लीजिए सभी बिल्लियां हैं, सभी बिल्ली की एक आवाज़ कॉमन क्या होती है? म्याऊं म्याऊं। वो कॉमन चीज़ है ना, सामान्य है कि बिल्ली क्या हुए, म्याऊं म्याऊं ही करती है। तो उसकी जो आवाज़ हो कॉमन एक जैसी, उससे पकड़ लेते रहे तो बिल्ली की आवाज़ है, बिल्ली चाहे गोरी हो चाहे काली हो चाहे चितकबरी हो, उससे मतलब नहीं है। एक कॉमन चीज़ की आवाज़ है जिससे मैच करते हैं, वही क्या है? प्रत्यय है। अब इस आधार पर आप समझ सकते हैं कि प्रत्यय क्या है, व्याख्या कर सकते हैं। तो दिमाग को दौड़ाइए, आगे हम लोग देखते हैं। जिनकी वस्तु से पृथक अतीन्द्रिय जगत में स्वतंत्र तथा वस्तुनिष्ठ सत्ता है, वे समस्त वस्तुएं जिनमें यह सामान्य पाया जाता है सामूहिक रूप से विशेष है। अतः स्पष्ट है कि प्रत्येक या प्रत्यय एक इकाई है तथा किसी प्रत्यय से संबंधित वस्तुएं अनेक हैं। जैसा कि ना कहना था, मान लेते जो कॉमन चीज इकाई है, ठीक, और उससे संबंधित अनेक वस्तुएं होती हैं। गुलाब का पेड़ है, गुलाब के फूल हैं, लेकिन कॉमन चीज क्या है? उसकी गंध और उसकी लालिमा है। प्लेटो के अनुसार प्रत्यात्मक ज्ञान ही वास्तविक ज्ञान है, क्योंकि यह निश्चित, अपरिवर्तनशील, निरपेक्ष तथा सर्वोच्च कोटि का ज्ञान है। प्लेटो का नाम है कि जो प्रत्यात्मक ज्ञान होता है वही वास्तविक है। क्यों? क्योंकि यह निश्चित होता है, अपरिवर्तनशील, इसमें परिवर्तन होता ही नहीं, निरपेक्ष है और सर्वोच्च कोटि का ज्ञान है। इसके विपरीत इंद्रिय जगत का ज्ञान अनिश्चित, परिवर्तनशील तथा सापेक्ष ज्ञान है। इंद्रिय जगत का ज्ञान जो इंद्रियों से, जो आँखों से आप देख रहे हैं, अनुभवजन्य है। जैसे मान लीजिए पेड़ पौधे, स्त्री पुरुष जो आप देख रहे हैं, ये क्या इंद्रिय जगत की वस्तुएँ हैं। और जो इंद्रिय जगत की वस्तुएँ हैं, आप जानते हैं कि विनाशशील है, इसमें परिवर्तन होगा ही होगा। कहीं पहाड़ है तो हो सकता है वहाँ नदी आ जाए। जितने स्त्री पुरुष हैं, आज बच्चे हैं, कहीं युवा हो गए, युवा हो गए, जवान हो गए, भाई बुढ़े हुए मर गए, वो दिखेगा ही नहीं संसार में। तो परिवर्तन हो रहा है। आप देख रहे हैं कहीं सड़क था, आज पता चला वहाँ पुल बन के तैयार है, लोग कहीं नहर बना दे रहे हैं। तो जो प्राकृतिक है, ये जो जगत है, इसमें परिवर्तन होता रहता है। तो इसे इन्होंने कहा है कि जो जग, इंद्रिय जगत है, ये अनिश्चित है, कब क्या हो जाए, बरसात हो रही धूप हो जाए। जो इंद्रिय जगत की वस्तुएँ हैं, आप समझ में आ गया होगा, यह क्या परिवर्तनशील है, यहाँ कुछ भी निश्चित नहीं, सब अनिश्चित है। यह क्या है, प्रत्यय के विपरीत है। सापेक्ष होने के कारण यह एक प्रकार का व्यवहारिक ज्ञान है, अर्थात प्रतीति या राय या मत मात्र है। इनका कहना है कि जो जगत की ज्ञान है यह व्यवहारिक ज्ञान में आएगा, यह प्रत्यय या प्रत्यात्मक ज्ञान में नहीं है, क्योंकि निश्चित नहीं है। इंद्रिय जगत को ज्ञान को व्यवहारिक ज्ञान मानने के मूल में प्लेटो की यह मान्यता थी कि इंद्रिय जगत की वस्तुएँ इंद्रियानुभव के द्वारा हमें जो ज्ञान प्राप्त कराती हैं वह ज्ञान समय, स्थान, परिस्थिति तथा व्यक्ति के सापेक्ष होता है। अर्थात एक ही वस्तु भिन्न भिन्न समय, स्थान तथा परिस्थिति में व्यक्तियों को भिन्न भिन्न प्रकार की अनुभूति कराती है तथा जिस व्यक्ति को व्यवहार में यह ज्ञान जैसा अनुभव होता है उसी के अनुरूप वह अपना मत प्रकट करता है। इन्हें कहना यह है कि अब जो नाना प्रकार के जगत में वस्तुएँ हैं तो अलग-अलग जो व्यक्ति है वह अब जैसे चाय पीता है, किसी को बहुत मीठा लगता है, किसी को कहता है मीठा भाई कम है, थोड़ा और मीठा, कोई कहता है गर्म कर दो भाई बहुत कम गर्म है। तो हर व्यक्ति का जो अनुभव है थोड़ा अलग होता है। किसी को कम मीठा पीने का है तो किसी को ज़्यादा पीने। अब देखिए शुगर वाला पेशेंट है, उसको चीनी खिला दिए मर जाएगा, वो जहर है उसके लिए, वो कम पिएगा। तो कहता है कि अनुभूतियाँ उनकी अलग-अलग हो जाएँगी। कह रहा है कि जिस व्यक्ति के व्यवहार में यह ज्ञान जैसा अनुभव होता है उसी के अनुरूप क्या कहता है, वह अपना मत प्रकट करता है। वैसा जैसा उसे अनुभव हुआ वैसा ही बताएगा वो ना। आपने किसी चित्र में दिखा दिया तो कहता है ना कि चित्र को पहचानिए, देखिए घोड़ा लगता है, हाथी लगता है, ध्यान से देखिए कैसा लगता है। तो जिस जैसी दृष्टि बनती है, कुछ कुछ चित्र में हलचल आपको लगता हो और एक ही जैसे सबको नहीं लगता है। जैसा कहानी सुनने का लक्ष्य बना देते हैं जब, तो अर्जुन को क्या दिखता है? सिर्फ मछली का आंख दिखता, बाकी को मछली के पूंछ दिखते, तो ये दिखता वो दिखता, तमाम चीज़ें हैं। तो हर व्यक्ति का अपना मत होता, अपना ध्यान होता, और इसी के अनुसार सब कुछ क्या होता है, दिखता है। तो ये जगत है, जगत में व्यक्ति को जैसा अनुभव होता है वैसा ही वो अपनी बातों को बताता है। यही कारण है कि प्लेटो केवल उस ज्ञान को ही वास्तविक ज्ञान मानते हैं जो निश्चित, अपरिवर्तनशील तथा निरपेक्ष ज्ञान हो। प्लेटो के अनुसार प्रत्ययों का ज्ञान ऐसा ही वास्तविक ज्ञान है जिसकी उत्पत्ति बौद्धिक अंतर्दृष्टि के द्वारा होता है। अर्थात इंद्रिय जगत की वस्तुओं का ज्ञान इंद्रिय प्रत्यक्ष करते समय प्रत्ययों का ज्ञान हमारी बुद्धि को सूझ जाता है। यह एक प्रकार से हमारी आत्मा के भीतर विद्यमान जन्मजात प्रत्यात्मक ज्ञान का पुनः स्मरण मात्र है। प्लेटो के अनुसार यह पुनः स्मृति प्रत्यात्मक ज्ञान प्रमाणिक ज्ञान है तथा इस ज्ञान की प्रामाणिकता को सिद्ध करने के लिए प्लेटो ने अपने पूर्ववर्ती, मतलब अपने से जो पहले दार्शनिक थे परमेनाइडीज, पार्मेनाइडीज के यथार्थवाद का सहारा लेकर अपने संवाद यह दिया है संवादिता सिद्धांत को प्रस्तुत किया अर्थात प्रत्यात्मक ज्ञान की प्रामाणिकता को सिद्ध करने का प्रयास किया है। पार्मेनाइडीज ने अपने यथार्थवाद के अंतर्गत यह मत प्रस्तुत किया था कि केवल वही ज्ञान प्रमाणिक माना जा सकता है जिसकी संगति में बाह्य जगत में वस्तुओं का अस्तित्व हो। पार्मेनाइडीज इसी बात को आधार बनाकर, जो पार्मेनाइडीज इसी बात को आधार बनाकर प्लेटो ने अपने संवादिता सिद्धांत के अंतर्गत यह मत प्रस्तुत किया कि बुद्धि में जो प्रत्यय विचारों के रूप में विद्यमान है उससे संगति रखते हुए अतीन्द्रिय जगत में प्रत्ययों का स्वतंत्र तथा वस्तुनिष्ठ अस्तित्व है, इसलिए प्रत्यात्मक ज्ञान प्रमाणिक है। प्लेटो का यही विचार है कि इस जगत से परे अतीन्द्रिय जगत में प्रत्ययों की स्वतंत्र तथा वस्तुनिष्ठ सत्ता है। इसे क्या बोलते हैं? बर्हिवर्ती वस्तुवाद कहलाता है। यह प्लेटो का प्रत्ययवाद था। आप जाने जो प्लेटो का जो प्रत्ययवाद है उनका यह दर्शन का केंद्रीय सिद्धांत है, तो इसको हम लोग समझें। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।